Welcome to Career Plus Academy. दोस्तों आज हम करेंगे क्लर्क प्रीवियस ईयर पेपर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। सिंधु घाटी सभ्यता का पतन कस्बा कौन सा है? ऑप्शन है बनावाली, लोथल, रोपड़, हड़प्पा। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी लोथल। सिंधु घाटी का जो पतन था वो था हमारा लोथल। और जान लेते हैं इसके बारे में। जो लोथल है हमारा, ये हमारा भोगवा नदी पे और ये है गुजरात में। ये हड़प्पा स्थल है हमारा रावी नदी के किनारे और पाकिस्तान में। बनवाली रंगोई नदी के किनारे हरियाणा में है और रोपड़ सतलुज नदी के किनारे पंजाब में है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन और थे, महावीर के अनुयायियों को दिया गया मूल नाम था। ऑप्शन है अरहंत, निर्ग्रंथ, जैन, कैवलिन। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी निर्ग्रंथ कहा जाता है महावीर के अनुयायियों को। और जान लेते हैं इसके बारे में। जैन धर्म के संस्थापक और पहले तीर्थंकर थे ऋषभदेव और जैन धर्म के 23वें तीर्थंकर थे पार्श्वनाथ। और पार्श्वनाथ के द्वारा चार महाव्रत दिए गए, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह। और पांचों महाव्रत दिया गया महावीर जैन के द्वारा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और महावीर जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर थे। महावीर का जन्म हुआ था 540 ईसा पूर्व वैशाली के कुंडल ग्राम में। और इनके पिता थे सिद्धार्थ, जो ज्ञात्री कुल से थे। महावीर किस कुल से थे? वो थे हमारे ज्ञात्री कुल से। और महावीर की पत्नी यशोदा थी और पुत्री का नाम प्रियदर्शनी था। महावीर के बचपन का नाम वर्धमान था और इन्होंने 30 वर्ष की उम्र में गृह त्याग दिया था।
और 12 साल की साधना के बाद इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। जिन विजेता को कहा जाता है और अरहंत पूज्य होता है, निर्ग्रंथ बंधन रहित कहा जाता है, निर्ग्रंथ। नेक्स्ट क्वेश्चन होते हैं, इतिहास में ज्ञात शाही मौर्य वंशावली का अंतिम सम्राट था। तो ऑप्शन है बृहद्रथ, कुणाल, संप्रति, सलिसुक। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन ए, बृहद्रथ थे मौर्य साम्राज्य के अंतिम सम्राट। और जान लेते हैं इसके बारे में। चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म हुआ था 340 ईसा पूर्व और इनका शासनकाल 322 से लेकर 298 ईसा पूर्व तक था। और 305 ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस के मध्य युद्ध हुआ, जिसमें सेल्यूकस पराजित हुए और दोनों के मध्य संधि हुई। और चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को 500 हाथी दिए थे। सेल्यूकस ने अपनी पुत्री कार्नेलिया या हेलेना का विवाह चंद्रगुप्त मौर्य से किया था। सेल्यूकस ने अपने 4 राज्य चंद्रगुप्त मौर्य को दिए, जिनमें कांधार, काबुल, हेरात, बलूचिस्तान शामिल थे। और सेल्यूकस ने मैग्नेस्थनीज नामक एक राजदूत को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा। वो बहुत दिन तक पाटलिपुत्र में रहे और इंडिका की रचना की। तो इंडिका पुस्तक लिखी थी मेगास्थनीज ने, जो सेल्यूकस के राजदूत थे। और चंद्रगुप्त मौर्य के उत्तराधिकारी थे बिंदुसार मौर्य। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं। प्रारंभिक प्राचीन भारत में सबसे बड़ा शहरी केंद्र था। ऑप्शन है कौशाम्बी, तक्षशिला, उज्जैन, पाटलिपुत्र। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन डी, पाटलिपुत्र सबसे बड़ा शहरी केंद्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी प्रकार के विदेशियों के लिए प्रयोग में आने वाला पद निम्न में से कौन सा था? ऑप्शन है यमन, यव, यवनिका, यवन। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन डी, यवन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नवनीतकम संबंधित था। ऑप्शन है गणित से, ज्योतिष से, खगोल विज्ञान से, चिकित्सा से। तो इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी, चिकित्सा से संबंधित था नवनीतकम। नवनीतकम चिकित्सा से संबंधित था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से भारत का अंतिम महान हिंदू शासक माना जाता है। ऑप्शन है चंद्रगुप्त, हर्ष, कृष्णदेवराय, मिहिर भोज। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी, हर्ष को अंतिम महान हिंदू शासक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। उत्तरी भारत का अंतिम हिंदू शाही वंश कौन सा था? उत्तरी भारत का अंतिम महान हिंदू शाही वंश कौन सा था? ऑप्शन है राजपूत, गुर्जर प्रतिहार, गुप्त, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी, गुर्जर प्रतिहार वंश अंतिम महान हिंदू शाही वंश था। नेक्स्ट क्वेश्चन, खजुराहो में प्रसिद्ध चतुर्भुज मंदिर का निर्माण किसने करवाया? खजुराहो में प्रसिद्ध चतुर्भुज मंदिर का निर्माण किसने करवाया? ऑप्शन है परमार्दी, धंग, जयशक्ति, यशोवर्मन। तो इसका राइट आंसर है हमारा option D, Yashovarman. Next question, Qutubuddin Bakhtiyar Kaki निम्न में से किस सूफी सिलसिले से संबंधित हैं? ऑप्शन है कादरी सिलसिला, चिश्ती सिलसिला, सुहरावर्दी सिलसिला, नक्शबंदी सिलसिला। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी, चिश्ती सिलसिला। शासक जो नवीन विजय के लिए नहीं गया था। ऑप्शन है बलबन, इल्तुतमिश, फिरोज शाह तुगलक, बहलोल लोदी। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन डी, बहलोल लोदी। दोस्तों, वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.